Welcome to our official YouTube exam concept पे। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे जो BPSC TRE 2.0 के एग्ज़ाम हुए 2023 के, स्पेशली पीजीटी इंग्लिश के 11 12 के Expected cutoff की, क्योंकि बहुत सारे वीडियोस पे कमेंट आ रहे थे हमारे एक सर एक Expected cutoff हमारे बता दीजिए कि जो भी कैंडिडेट पीजीटी में अपेयर हुए हैं या बीपीएससी के जो रिजल्ट आने वाले हैं विद इन ए वीक या टेन डे के भीतर जो आ जाएँगे, एक Expected cutoff के लेके क्या रहेगी जनरल मेल की, फीमेल की, ये चाहे जनरल हो, ई बी डब्ल्यू एस का कैंडिडेट हो, बी सी का हो, ई बी सी का हो, एस टी का हो या एस टी का हो, क्योंकि इसकी सेकेंड आंसर की भी आ गई है प्रोविजनल। उसके बाद बच्चों को लेकर बहुत सी जिज्ञासा थी, बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे थे। तो इस वीडियो में कंप्लीट आपके सारे डाउट, पेपर का लेवल कैसा था, क्या था, क्योंकि बहुत से फर्जी वीडियो मैं देख रहा हूँ जो इंग्लिश सब्जेक्ट पढ़ाते नहीं, वो इंग्लिश की कटअप बना के आप लोग को डिमोटिवेट कर रहे हैं, इतनी कटअप जाएगी। जब मैंने पेपर को देखा, पढ़ा, मुझे लगा, क्योंकि मैं पिछले दस साल से लिटरेचर जो पढ़ रहा हूँ, क्या लिटरेचर क्वेश्चन बनने चाहिए, ग्रामर का लेवल क्या होना चाहिए, पीजीटी लेवल का, सारी चीज़ें बात करेंगे। बहुत वीडियो लंबा नहीं करेंगे, वीडियो तक अंत तक रहिएगा, आपके सारे डाउट का डाउट के आंसर्स मिल जाएंगे। ठीक है, आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो की। देखिए, किसी भी अगर एग्जाम की कटअप की बात करें, स्पेशली जब पीजीटी इंग्लिश का कटअप है, अगर आपको अदर सब्जेक्ट का कटअप चाहिए तो आप अलग चाहिए, अलग चैनल पे चाहिएगा, वहाँ पे बताएंगे। यहाँ पे इंग्लिश की बात करेंगे। अगर इंग्लिश पीजीटी की अगर बात करें और वो भी बीपीएससी के सेंस में, तो बीपीएससी के सेंस में अगर जब भी हम बात करेंगे तो एक पेपर लेवल का था, ठीक है, और बीपीएससी अपना जो एक दायरा बनाया हुआ था वो ओवरऑल एक टफ लेवल का पेपर पूछा गया था। और जो स्पेशली बीपीएससी में जो एससी क्वेश्चन सब्जेक्ट के आए हुए थे, जिसमें से 35 लिटरेचर के थे। देखिए, किसी भी कटअप बनाने से पहले आपको पेपर का स्टैंडर्ड समझना पड़ेगा, किस किस पोर्शन से कितने क्वेश्चन बनाए गए थे ये देखना पड़ेगा, कैंडिडेट के आईक्यू लेवल क्या थे उसे सॉल्व करने की, नंबर ऑफ कैंडिडेट क्या थे, और पेपर का एक लेवल था उसके बारे में जब जानकारी रहेगी तभी आप कटअप का एक एग्जैक्ट आंकड़ा बता पाएंगे। तो 80 क्वेश्चन 35 आपके लिटरेचर थे, ट्वेंटी पैसेज थे और 25 आपके ग्रामर के क्वेश्चन थे। ठीक है, तो 80 क्वेश्चन ओवरऑल ए हो गए, ठीक है, प्लस 40 आपके जीएस थे। तो देखिए, एक चीज़ आप भी जान के कि जो इंग्लिश का बंदा है, जो सीरियसली इंग्लिश टीजीटी या पीजीटी की तैयारी कर रहा है, उसके बारे में निश्चित बता सकता हूँ कि वह जीएस वो एवरेज ही करेगा, कितना भी टॉपर नहीं कर पाएगा बीपीएससी लेवल का। तो इतने क्वेश्चन पूछे गए थे। तो और जो लिटरेचर के 35 क्वेश्चन कहेंगे, नो डाउट मैं कई यूनिवर्सिटियों के प्रोफेसरों से उस पेपर को डील किया, उनसे समझने की कोशिश की, रिव्यू लेने की। यह जो पेपर था एक एक नेक्स्ट लेवल का पेपर था। जो लिटरेचर के क्वेश्चन पूछे गए थे, दो चार क्वेश्चन को छोड़ दिया जाए तो उसमें एक ऐसे ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे कि जो किताबें आप कभी केवल नाम ही सुने होंगे, चाहे डेविड डचेस के ले लो, एल्बर्ट एल्बर्ट की बुक ले शामिल किएंगे, उसे डिटेल किसी भी यूनिवर्सिटी में नहीं पढ़ाया जाता, एक माइनर लाइन लेके पूछ दिया जा रहा है, कभी नहीं पढ़ाया जाता है। The owl and the nightingale बड़े बड़े टॉप यूनिवर्सिटियों में नहीं पढ़ाए जाते हैं जहाँ से क्वेश्चन बने थे। जॉन गाउंट का जो क्वेश्चन बना था स्पेनिश ट्रेजेडी की टिम्बलिन द ग्रेट कहीं नहीं पढ़ा जाता है, मदर टेल से हब टेल भी नहीं पढ़ा, ऐसे तमाम क्वेश्चन मैंने देखा। यूटोपिया कौन पढ़ता है बताइए, कोई नहीं पढ़ता, वहाँ से क्वेश्चन बने थे, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन आप लोग को बनाने गए थे, लेविथानेस क्वेश्चन बने थे, एरियोपैजिटिका कौन पढ़ता है मिल्टन की, जो सोलह सौ तिरालीस में लिखी गई थी प्रेस को लेके, कोई नहीं पढ़ता। A king and of no king से लिया था, चैंगलिंग से क्वेश्चन बने थे, कोई नहीं पढ़ता है इन सब क्वेश्चनों को। तो लिटरेचर अपने आप में एक टफेस्ट लेवल था, ने बियॉन्ड ऑफ द नेट के भी परे था। आप बीस पैसेज भी अपने आप में स्टैंडर्ड था और पच्चीस ग्रामर के भी क्वेश्चन एक अपने आप में माने जाने थे। One of the perfect paper set किया था। देखिए अब समय न बर्बाद करते हुए दो चीज़ों को मैं बताऊंगा, ठीक है। अगर आपको लंबी वीडियो चाहिए तो हमसे बताइएगा, स्पेशली एक कट ऑफ की वीडियो है। देखिए एक पेपर टफ लेवल का था और इंग्लिश कट ऑफ की बात करें, अगर जनरल कैंडिडेट हो, नोट कर लीजिए, अगर जनरल कैंडिडेट 56 से 59 के बीच में आ रहा है तो अपने आप को सेफ समझे। मैं ये एक सौ आउट ऑफ 120 बता रहा हूँ, ठीक। कई कई यूट्यूब चैनल पे भैया अस्सी में बता रहे हैं, पचास में बता रहे हैं, लेकिन नहीं, 56 से 59 के बीच में वो सेफ है। ई डब्ल्यू एस जो है, आ, क्योंकि इस पर बहुत ज़्यादा एक ही नंबर बहुत ज़्यादा कैंडिडेट क्वालिफाई कर रहे हैं, 55 से फिफ्टी फाइव से फिफ्टी सिक्स इसमें बहुत ज़्यादा अंतर नहीं देखने को मिलेगा, या फिफ्टी फोर भी प्लस माइनस वन या टू कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप लोग के क्या स्कोर है इंग्लिश पीजीटी में, नीचे कमेंट बॉक्स में आप लिखते हैं तो वहाँ पर रिप्लाई में आपको बेहतर तरीके से दे पाऊँगा। तो आपके क्या स्कोर है आफ्टर सेकेंड आंसर्स की, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर रिप्लाई करिएगा, और ख़ास करके इंग्लिश के कैंडिडेट। अगर हम ओबीसी या ईबीसी की बात करें, जो यहाँ पे दो कैंडिडेट होते हैं, तो इसका कटअप जो रहेगा आपका देखिए फिफ्टी वन से फिफ्टी फाइव तक, और इसका जो रहेगा फोर्टी एट से फिफ्टी थ्री तक एक कटअप आपकी जाएगी। अगर इतना कटअप आप पा रहे हैं तो आप अपनी कैटेगरी में सेफ है, ठीक है। अगर एस सी एस टी की बात कर लें, एस सी और एस टी की, तो इनको अगर मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स अगर पा गए हैं, क्योंकि इनकी सीटें बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। इनके अभी ये बॉय की कटअप है, ठीक है, बॉयज़ की यानी मेल की, अभी फीमेल की बता रहा हूँ, मिनिमम कटअप क्वालिफाई कर ले रहे हैं तो वो अपने आप में सेलेक्ट हो जाएंगे, ठीक है। अब थोड़ा सा फीमेल की बात कर लेते हैं कि फीमेल कैंडिडेट के लिए क्या रहेगा, क्योंकि बिहार में फीमेल की सीट अलग-अलग है। तो अगर कोई फीमेल अगर आपकी बात कर रहे हैं तो फीमेल की अगर बात करें तो फीमेल देखिएगा क्या बात कर रहे हैं। अगर जनरल की कोई फीमेल है, अगर उसने 53 क्वेश्चन सही कर दिए हैं तो वो सेलेक्ट हो जाएगी। अगर ई डब्ल्यू एस की कोई फीमेल है, अगर उसने 50 क्वेश्चन कर दिए हैं, सेलेक्ट हो जाएगी। अगर, अगर वही बी सी की कोई कैंडिडेट है, 46 सही किए हैं तो सेलेक्ट हो जाएगी। ई बी सी अगर है तो 44 के ऊपर है तो सेलेक्ट हो जाएगी। बाकी एस सी और एस टी में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स अगर उसका है तो वो महिला सेलेक्ट हो जाएगी। यह फाइनल कटअप है, एक देख लीजिएगा कि आप, आप लोग के स्कोर क्या हो रहे हैं प्रोफेशनल आंसर की के अकॉर्डिंग, तो आप लोग मुझे नीचे कमेंट करिए।
जैसे भी कुछ अपडेट आती है मैं आपको बताऊंगा। अपने नंबर ज़रूर हमें शेयर करिएगा। अगर डिटेल वीडियो चाहेगी तो एक डिटेल वीडियो इस पर पेपर के लेवल पर लेके हम आएंगे अगर आप लोग कहेंगे तो। ओके, thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।